नमस्कार दोस्तों तो मैंने श्पेशल एजूकेशन में आज भी एक वीडियो अप्लोड किया है उसमें काफी सारी वकैंसिस आई थी और मैंने पहले एक दो दिन पहले भी अप्लोड किया है और इसी तरीकी की वीडियो स्पाने के लिए आप चैनल को जुरूर सस्क्राइब कर लीजे ठीक है तो लेवल दस की पोस्ट है यह लेक्चर की पोस्ट है और अन्रिजर पोस्ट है और एज देखेंगे आपर 40 सान लेख रखी है बिल्कुत 40 सान होनी चाहिए आपकी एज के इनसेल क्वालिफिकेशन में कि आपके पाषब मास्टर डिग्री होनी चाहिए ल पर लिखा हुआ है बिल्कुल आप clear पढ़ सकते हैं 50% से कम नंबर नहीं होने चाहिए और M.Ed में आपके पास 55% मार्क से होने चाहिए और जो भी आपके डिग्री है वो RCI से recognize होने चाहिए लिख रखा है RCI से आपकी जो उनिवस्टी है वो recognize होने चाहिए और desirable में लिख रखा है वांचनिय योगितार कहते हैं इसको और इसमें experience जिसके पास होगा और PhD होगी उसको ये preference देंगे selection में ठीक है PhD होगी उसको selection में preference देंगे experience इन्हों लिखा कि three years का होना चाहिए teacher researcher in the area of visual disability मलब visual disability में आपके पास तीन साल का experience होना चाहिए form आपको कैसे apply करना है यहाँ पर पूरी detail दे रखी इन्होंने कि आपको demand draft बनवाना है 500 रुपीज का ठीक है और SCST candidate है तो उनको 250 रुपए का demand draft बनवाना है ठीक है कहाँ पर बनवाना है कैसे मिलेगा आपको government के rule कैसे रहेंगे ठीक है यह सारी details यहाँ पर लिख रखी यह आप पड़ सकते है यहाँ पर पूरी detail दे रखी इन्होंने आपको send कहा करना है यह 21 days के अंदर अंदर आपको send कर देना the application आपको कहाँ पर भेजनी NIE PVD 116 राजपूर रोड देरादूर उत्राखंड 24808 ठीक है यह इनका address है और आपको यहीं पर आपको अपना form पूरा fill करके send करना है बात कर नैशनल इस्टिटूट की यहाँ पर लिख रखा देख सकते हैं आप नैशनल इस्टिटूट फोर दा इंपावर्मेंट और परसन विजूल डिसेबिलिटी ठीक है यहीं पर यह पोस्ट आई हुई है आज जब हम वीडियो बना रहे हैं तो आज डेट जो है वो तीन तारी करने के ठीक हैं और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं जिससे कि हम आपके लिए और वीडियो बनाके एक्स्प्लेइन कर सकें धन्यवाद